GST को एक बड़े ही कंट्रोवर्शियल टैक्स के रूप में भारत में देखा गया है। जब से GST इंप्लीमेंट हुआ है तभी से एक धड़ा जहां GST का लगातार ही विरोध कर रहा है, वहीं दूसरी ओर सरकार और सरकार के कुछ साथी GST की सफलता के किस्से गा रहे हैं। वित्त मंत्री साहिबा ने तो कल रात एक ट्वीट करके एक बहुत लंबा चौड़ा लेख लिखा है इस GST की सफलता को लेकर। तो आज हम आप लोगों के बीच में उसी ट्वीट को लेकर आए हैं और आपके ऊपर छोड़ते हैं इस बात का फैसला कि GST भारत की ग्रोथ स्टोरी में सहायक की भूमिका निभा रहा है या फिर GST की वजह से जो समस्याएं, जो व्यापारियों के बीच में समस्याएं आई हैं, उनको लेकर के सरकार की तरफ से क्या कदम उठाए जाने चाहिए। वित्त मंत्री साहिबा ने अपने ट्वीट में लिखा है, GST संरचना के अंतर्गत दो महत्वपूर्ण उपलब्धियां हासिल की गई हैं। GST Appellate Tribunal के अध्यक्ष की नियुक्ति हो गई है और आर्थिक गतिविधि में वृद्धि के फलस्वरूप सकल GST संग्रह 2 लाख करोड़ रुपए की सीमा को पार कर गया है। जी हाँ, 2 लाख करोड़ रुपए से भी ज़्यादा का टैक्स कलेक्शन अब होने लगा है। इस लेख को तीन भागों में विभाजित किया गया है। पहला भाग GST की उत्पत्ति और अप्रत्यक्ष कर प्रणाली को सुव्यवस्थित करने में इसकी भूमिका की पड़ताल करता है। दूसरा भाग इस बात की चर्चा करता है कि कैसे GST ने गरीब समर्थक दृष्टिकोण के माध्यम से लोगों को लाभान्वित किया है। और तीसरा भाग सहकारी और राजकोषीय संवाद को बढ़ावा देने में GST की भूमिका पर प्रकाश डालता है। चलिए सबसे पहले पार्ट वन पर चलते हैं। सबसे पहले पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी जी के नेतृत्व वाली NDA सरकार ने GST पर विचार किया था। 10 वर्षों में UPA सरकार GST पर राजनीतिक सहमति प्राप्त करने में असफल रही। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में आवश्यक सहमति प्राप्त की गई और 2016 में संसद द्वारा GST एक्ट पारित किया गया। GST से पहले भारत की अप्रत्यक्ष कर प्रणाली विभाजित और जटिल थी तथा प्रत्येक राज्य विभिन्न नियमों और कर दरों के साथ व्यवहारिक रूप से अपने आप में एक अलग बाजार था। केंद्रीय उत्पाद शुल्क आदि के लिए इनपुट का लाभ नहीं लिया जा सकता था, जिससे आम लोगों पर टैक्स का बोझ बढ़ गया। GST ने 17 टैक्सेस और 13 उपकरों को 5 स्तरीय संरचना में सुव्यवस्थित किया और कर शासन को सरल बनाया। पंजीकरण के लिए टर्नओवर सीमा वस्तु के लिए 40 लाख रुपए और सेवाओं के लिए 20 लाख रुपए। वैट के तहत जो एवरेज 5 लाख रुपए थी, वो बढ़कर के हो गई। GST ने राज्यों के चार सौ पचानवे अलग-अलग प्रविष्टियों, चालान, फॉर्म्स, घोषणा आदि की संख्या को घटाकर केवल 12 कर दिया। GST एक समान प्रक्रियाओं, सरल पंजीकरण, एकल रिटर्न और न्यूनतम भौतिक संचालन व पूरी तरह से सूचना प्रौद्योगिकी द्वारा परिचालित प्रणाली के माध्यम से अनुपालन को सरल बनाने में सफल रहा। साथ ही साथ मासिक भुगतान योजना के साथ तिमाही रिटर्न क्यूआरएमपी तथा अनुपालन की बहुत कम प्रक्रियाओं के कारण 44 लाख से भी अधिक छोटे करदाताओं और एमएसएमई को लाभ हुआ है। एक डेलाइट सर्वेक्षण 2023 के अनुसार अधिकतम आपूर्ति श्रृंखलाओं के साथ लागत में कमी के लिए 88% एमएसएमई GST का भुगतान करते हैं। GST ने ई इनवॉइस ट्रेड्स और अकाउंट्स एग्रीगेटर फ्रेमवर्क जैसे उपकरणों के माध्यम से एमएसएमई वित्त पोषण में वृद्धि की है। GST के तहत पंजीकृत करदाताओं की संख्या 2017 के पैंसठ लाख से बढ़कर 1.4 करोड़ से भी अधिक हो गई है। ई वे बिल प्रणाली ने लॉजिस्टिक लागत को कम करके अंतर्राज्यीय जांच चौकियों को खत्म कर दिया। ट्रकों की दैनिक यात्रा में 44% की वृद्धि हुई और टैक्स नाका पर भ्रष्टाचार कम हुआ। परिणाम स्वरूप घरेलू सामानों का अंतर्राज्यीय व्यापार वित्त वर्ष 18 के 23.5% से बढ़कर वर्ष 2022 में जीडीपी का 35% हो गया। इसके साथ ही पार्ट टू की चर्चा की गई है। प्रभावी भारित औसत GST दर 2017 के बाद से लगातार कम हो रही है, जिससे GST के गरीब समर्थक दृष्टिकोण की झलक मिलती है। राजस्व तटस्थ दर 15.3% होने का सुझाव दिया गया था, लेकिन 2017 में ये केवल 14.4% था और ये 2019 में घटकर 11.6% रह गया। GST ने पूर्व GST दरों की तुलना में कई आवश्यक वस्तुओं के टैक्स को भी कम किया है। बालों के तेल और साबुन जैसे सामान्य वस्तुओं में 28% से 18% तक की कटौती की गई। विद्युत उपकरणों पर पहले 31% से भी ज़्यादा का टैक्स जाता था, जो अब महज 12% रह गया। सिनेमा के टिकटों पर भी टैक्स की कमी आई है। 2017 से करों की दरों को युक्ति संगत बनाया गया है। राष्ट्रीय मुनाफाखोरी रोधी प्राधिकरण ने यह सुनिश्चित किया है कंपनियां उपभोक्ताओं को लाभ प्रदान करें। GST ने कई आवश्यक वस्तुओं और सेवाओं को छूट दी है, जैसे बिना ब्रांड वाली खाद्य वस्तुएं, कुछ जीवन रक्षण दवाएं, स्वास्थ्य सेवाएं, शिक्षा, सार्वजनिक परिवहन, सैनिटरी नैपकिन, श्रवण सहायता उपकरण के हिस्सों, कृषि सेवाओं आदि। इसके साथ ही भाग तीन में जो वित्त मंत्री साहिबा ने बताया है उसको जान लेते हैं। GST भारत में राज्यों को सशक्त बनाकर सहकारी संघवाद का उदाहरण पेश करता है। GST काउंसिल 75% बहुमत वोट की आवश्यकता के साथ केंद्र को एक तिहाई मतदान शक्ति और राज्यों को दो तिहाई मतदान शक्ति प्रदान करता है। बावन बैठकों में से एक को छोड़कर सभी निर्णय आम सहमति से हुए हैं। GST काउंसिल के अध्यक्ष के रूप में मैंने सुनिश्चित किया है कि बिना किसी पूर्वाग्रह के सभी राज्यों की बातों को समान रूप से सुना जाए। यह एक मिथक है कि सभी GST संग्रह केंद्र के होते हैं। GST राज्यों के राजस्व में महत्वपूर्ण योगदान देता है। राज्यों को उस राज्य में एकत्र किए गए एसजीएसटी का लाभ 100% होता है, जो आईजीएसटी यानी अंतरराज्य व्यापार का 50% होता है। वित्त आयोग की सिफारिशों के आधार पर सीजीएसटी का एक महत्वपूर्ण हिस्सा यानी 42% राज्यों को दिया जाता है। GST ने टैक्स में 0.72% GST पूर्व से 1.22 18 से 23 तक का सुधार किया है। क्षतिपूर्ति के समाप्त होने के बावजूद राज्यों का राजस्व मजबूती के साथ 1.15 है। GST के बिना वित्त वर्ष 2018-19 से 2023-24 तक राज्यों की उपकरों से राजस्व प्राप्ति साढ़े सैंतीस लाख करोड़ रुपए होती। GST के साथ राज्यों का वास्तविक राजस्व छियालीस पॉइंट फाइव सिक्स लाख करोड़ रुपए हो गया है। GST दर प्रस्तावित राजस्व तटस्थ दर से कम होने और राजस्व को प्रभावित करने वाले कोविड 19 के बावजूद एसजीएसटी संग्रह जीडीपी के प्रतिशत के रूप में और अब GST कुल और सकल दोनों के पहले स्तरों पर पहुंच गए हैं। ये दर्शाता है कि केंद्र और राज्य सामूहिक तौर पर बेहतर कर प्रशासन के माध्यम से हमारे करदाताओं पर कम बोझ डालते हुए समान राजस्व संग्रह में सक्षम हैं। GST सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और सबका प्रयास के प्रति मोदी सरकार की प्रतिबद्धता की अभिव्यक्ति है। हम निरंतर यह सुनिश्चित करने की दिशा में प्रयासरत हैं कि करों को बढ़ाने के बजाय बेहतर करदाता सेवाओं और कार्य कुशलताओं में वृद्धि के माध्यम से नई ऊंचाइयों को छुआ जा सके। GST काउंसिल के माध्यम से केंद्र तथा राज्य दोनों सरकारों को सामूहिक रूप से प्रणाली को और अधिक करदाता अनुकूल बनाने के लिए काम करना चाहिए, ताकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के विकसित भारत के विजन को साकार किया जा सके। तो ये एक लंबा चौड़ा लेख आया है ट्विटर पर वित्त मंत्री श्री nirmalasitharaman जी का, जो GST की इंप्लीमेंटेशन से लेकर के उसमें होने वाले लाभ और उसके विजन्स को समझाती नजर आई हैं। चुनावी दौर चल रहा है और इस चुनावी दौर में GST से जुड़ी उपलब्धियों को बताना सरकार की प्राथमिकता है, लेकिन ये आप ज़्यादा बेहतर समझ सकते हैं। आप ही फैसला करके बताइए कि GST देश के लिए एक बेहतर टैक्स कर व्यवस्था है या इसे और भी बेहतर बनाया जा सकता है। हम ऐसे ही और टैक्सेशन, सीए और सीए स्टूडेंट से जुड़े मुद्दों को लेकर आपके बीच में आते रहेंगे। आप हमारे साथ में बने रहिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.